हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैं आज आपको Electrical के न्यूमेरिकल टाइप्स के एमसीक्यू जो Electrical की कॉम्पिटिटिव एग्जाम हुई थी उसमें पूछे गए थे, ऐसे एग्जाम्पल्स मैं आज आपको एमसीक्यू सॉल्यूशन के साथ बताने वाला हूँ। उसके साथ ही जो आने वाली एग्ज़ाम है, GSECL हो, GETCO हो या PGVCL की एग्ज़ाम हो, तो उनके लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंस है और किस तरह से आप सोल्व कर सकेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि हम सब जानते हैं जो कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होती है तो उसमें ना तो कैलकुलेटर अलाउ है, ना तो कोई स्मार्ट डिवाइस जैसे कि स्मार्ट वॉच, ऐसा कोई भी हम यूज़ नहीं कर सकते। फिर भी अगर न्यूमेरिकल टाइप्स के एग्जाम्पल आ जाए तो हम किस तरह से सोल्व करें विदाउट कैलकुलेशन, तो वो भी मैं आज आपको बताने वाला हूँ। और इसमें कई सारे एमसीक्यू ऐसे होते हैं जिसमें सेवेंटी टू एटी परसेंट आंसर उसमें ही दिया होता है, तो आपको थोड़ा बहुत ही माइंड चलाना होता है और आपको आसानी से आंसर फाइंड कर सकेंगे। उससे पहले दोस्तों, हमारे एमसीक्यू स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। तो चलिए हमारे पहले एमसीक्यू से हम देखते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा फर्स्ट एमसीक्यू है, the transformer has turn ratio of four M one, the resistance of the HV winding is 8 ohms and that of the LV winding is 1 ohm. The total resistance on HV side is ohms is. यहाँ पे देखिए दोस्तों, आपको ट्रांसफार्मर दिया गया है जिसका टर्न्स रेशियो है फोर जेम वन है, N divided by N two, और जो एच वी साइड का वाइंडिंग है उसका एट ओम रजिस्टेंस है और एल वी साइड का वाइंडिंग है उसका वन ओम रजिस्टेंस है। तो आपके सामने देखिए, आपको पहले इक्वेशन पता होना चाहिए, V1 divided by V2 is equal to N1 divided by N2। Voltage ratio, turns ratio, current ratio सब पता होना चाहिए, तभी आप सोल्व कर सकेंगे, वरना विदाउट कैलकुलेशन आप कोई भी एग्जाम्पल सोल्व नहीं कर सकेंगे। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इनमें से हमारा सही आंसर है वो हमें सी मिलता है 24, लेकिन वो किस तरह से मिलेगा तो देखिए यहाँ पे मैं आपको कैलकुलेशन से भी बताऊंगा। तो यहाँ पे जो क्या है, L V resistance refer to H V, L V resistance है लो वोल्टेज, वो हाई वोल्टेज के साइड रिफर करता है, तो four divided by one means आपका turns ratio multiply by turns ratio multiply by L V winding का रजिस्टेंस। तो यहाँ पे 1 है तो यहाँ पे हमारा टोटल मिलेगा वो हमें 16 ओम मिलेगा। उसके साथ क्या है, हमारा एच वी का रजिस्टेंस है वो 8 ओम है, तो उसके साथ हम सीरीज में कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे 8 plus sixteen is equal to twenty four हमारा टोटल रजिस्टेंस होगा एच वी साइड का। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें सी मिलता है। उसके बाद जो क्वेश्चन देखे, a generating station has an installed capacity of 50,000 kilowatt and deliver 220 multiply by ten raise to six units per annual. If the annual fixed charge are rupees 160 per kilowatt installed capacity and running charge are 4 paisa per kilowatt hour, the cost per unit generated is. जो यूनिट जनरेट होते हैं उसकी कॉस्ट कितनी होती है? तो यहाँ पे आपको सामने चार ऑप्शन है, उसमें से सही आंसर है हमारा सी है 7.64 पैसे। लेकिन वो किस तरह से हमें मिलता है, तो इसमें क्या-क्या दिया गया हो देखिए। पहले इंस्टॉल कैपेसिटी है हमारी 50,000 किलोवाट, एनर्जी कंजप्शन है एनुअल का 220 मल्टीप्लाई बाई टेन रेस टू सिक्स, उसमें दिया गया है वो हमें अलग कर देना चाहिए ताकि हम आसानी से इस एग्जाम्पल को सोल्व कर सकें। और जो हमारा एनुअल फिक्स चार्ज है 160 पर किलोवाट इंस्टॉल कैपेसिटी, तो यहाँ पे <clears throat> एनुअल फिक्स चार्ज क्या होगा, 160 मल्टीप्लाई बाई 50 is equal to 8000। तो हमारी रनिंग चार्ज क्या है, 4 पैसा पर किलो वाट हवर। तो यहाँ पे जो रनिंग चार्ज है हम किलो वाट हवर है उसमें वोट में कन्वर्ट करते हैं, तो रनिंग चार्ज क्या होगा, 0.04 multiply by 220 multiply by 10 is equal to 880। तो टोटल चार्ज हमारा क्या होगा, 16800 होता है। तो यहाँ पे कॉस्ट पर यूनिट कंज्यूम कितना है, तो यहाँ पे जो हमारा है टोटल हमें मिलता है कितने rupees divided by 220 multiply by 10। तो यहाँ पे जो हमारा सही आंसर होगा वो हमारा सही आंसर मिलेगा हमें 7.64 पैसे। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा हमें सी मिलता है। उसके बाद जो क्वेश्चन देखें, an energy meter having a meter constant of 1200 revolution, 1200 revolution per kilowatt hour is found to make 5 revolution in 75 second. The load power is, load power क्या होता है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो हमें सी मिलता है 200 वोल्ट। लेकिन वो किस तरह से, तो आप कैलकुलेशन में देख सकते हैं कि मीटर कांस्टेंट क्या है। Meter constant K is equal to number of revolution divided by energy in kilowatt hour. तो यहाँ पे हमें सब कुछ दिया गया है, के इज इक्वल टू 1200 रिवोल्यूशन दिया है, हमारा टाइम है 75 seconds is equal to 75 divided by 3600 hours. तो नंबर ऑफ रिवोल्यूशन है हमारा 5। तो डायरेक्टली हमें एनर्जी कितनी होती है, E is equal to power multiply by time. तो यहाँ पे हमें equation K is equal to 5 divided by kilo watt multiply by T. तो इक्वेशन को हम सोल्व करेंगे तो यहाँ पे जो हमारा लोड पावर है वो हमें 200 वोट मिलता है। तो हमारा सही आंसर होगा वो हमें सी मिलेगा। उसके बाद जो क्वेश्चन देखें, if the fault current is 2000 ampere, the relay setting 50% and CT ratio is 400 divided by 5, The plug setting multiplier will be P S M हमें फाइंड करना है। तो पी एस एम हमारा क्या होगा, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो हमें बी मिलता है टेन। लेकिन वो किस तरह से, तो देखिए रिले ऑपरेटिंग करंट कितना होता है, तो रिले ऑपरेटिंग करंट है current setting multiply by C T, secondary rated current multiply by C T ratio. तो यहाँ पे सभी का हमें वैल्यू दिया गया है, तो सभी का वैल्यू हम इंक्लूड करेंगे तो हमारा करंट ऑपरेटिंग करंट है और रिले ऑपरेटिंग करंट वो 200 एम्पियर मिलता है। तो पी एस एम जिसे हम प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर बोलते हैं, तो उसका इक्वेशन है fault current divided by relay operating current. तो फॉल्ट करंट हमारा दिया है 2000 एम्पियर, तो यहाँ पे हम 2000 रखेंगे और उसके साथ ही डिवाइडेड बाय 200 करेंगे तो हमारा सही आंसर होगा वो हमें बी मिलेगा 10। उसके बाद जो क्वेश्चन देखे, a steam power station has an overall efficiency of 20% and 0.6 kilogram of coal is burn per kilowatt hour of electrical energy generated. The calorific value of fuel is. Fuel की कैलोरीफिक वैल्यू क्या होगी, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर मिलेगा वो हमें ए मिलेगा seven one double six kilo calorie per kilogram. लेकिन उसका कंसेप्ट देखिए, देखिए जो किस तरह से हमें मिलता है। तो यहाँ पे मैंने आपको पूरा कंसेप्ट बताया हुआ है और ओवरऑल एफिशिएंसी किस तरह से फाइंड करते हैं उसका भी इक्वेशन दिया गया है। कैलोरीफिक वैल्यू किसे बोलते हैं, किस तरह से हमें टर्म फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे heat equivalent of one kilo watt hour is equal to eight six zero kilo calorie है, वो हमें याद रखना चाहिए, तभी हम एग्जाम्पल सोल्व कर सकेंगे। तो यहाँ पे हमारी एफिशिएंसी है overall E O divided by H C, तो यहाँ पे हमारी एफिशिएंसी है ट्वेंटी परसेंट, तो हम जीरो पॉइंट ट्वेंटी लेंगे और यहाँ पे हमारा जो सही आंसर मिलेगा वो हमें एक्स फाइंड करना पड़ेगा। तो एक्स क्या है हमारा ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई बाई फाइव, तो यहाँ पे जो हमारा सही आंसर होगा वो seven one double six kilo calorie जितना होगा। यहाँ पे जो हमारा सही आंसर होगा वो, क्योंकि यहाँ पे one eight six three multiply by zero point six करेंगे तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हमें मिल सकता है। उसके बाद जो हमें नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है in a three wire DC system the load on the positive side is four hundred ampere and on negative side it is three hundred ampere, the current is neutral wire is. तो यहाँ पे देखिए 400 पॉजिटिव है और 300 नेगेटिव है, तो दोनों का हम सम करेंगे तो भी हमें आंसर मिल सकता है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो भी मिलेगा। बनने का दोनों साइड का हम डिफरेंस लेंगे 400 minus three hundred divided by is equal to 100 ampere.
उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, a 1000 kVA transformer has a reactance of 5%. Its reactance at two thousand kVA base is. तो देखिए यहाँ पे 1000 kVA का ट्रांसफार्मर है तो 5% रिएक्टेंस है, तो जब हम 2000 kVA का लेंगे तो रिएक्टेंस क्या होगा, डबल ही हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें डी मिलेगा 10%, 5% का डायरेक्टली 10% हो जाएगा। उसके बाद जो क्वेश्चन देखे, in an AC circuit the current and voltage are out of phase by 90 degree. The ammeter reads 2 ampere and voltmeter reads 1000 volt. The power consumed is, हमें पावर फाइंड करना है तो हमारा पावर कितना मिलेगा। यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो 2000 वोट है। तो लेकिन वो किस तरह से, क्योंकि ये तो हमें डायरेक्टली पता चल जाएगा कि पावर का इक्वेशन है P is equal to V into I. तो यहाँ पे V और I का मल्टीप्लिकेशन हम करेंगे तो हमारा I है 2 एम्पियर, V है 1000, तो P into we आई से हमारा सही आंसर होगा वो हमारा 2000 वोट है वो मिलेगा डायरेक्टली। देखिए यहाँ पे पूरा दे दिया है, आपको खाली माइंड का ही थोड़ा बहुत यूज़ करना है। उसके बाद जो क्वेश्चन देखें तो resistance between any two terminal of a balance delta connected load is 12 ohm, the resistance of each phase is, each phase का रेजिस्टेंस क्या होगा। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो 18 ओम मिलेगा। वो किस तरह से, क्योंकि यहाँ पे डेल्टा कनेक्शन है तो यहाँ पे बैलेंस डेल्टा कनेक्शन है तो थ्री फेज सर्किट होगी हमारी। तो थ्री फेज सर्किट है तो उसका जो इक्विवेलेंट दिया गया है वो हमारा 12 ओम है, जो डेल्टा लोड कनेक्टेड होता है वो। तो उसके हिसाब से हमारा यहाँ पे क्या होगा, two by three multiply by R. तो मल्टीप्लाई बाय are तो हमें दिया गया है, कितना है वो हमारा 12 है। तो 12 के हिसाब से हम फाइंड करेंगे तो हमारा सही आंसर होगा वो हमें 18 मिलेगा। जो इस इक्वेशन के रूप से हम फाइंड करेंगे तभी हमारा सही आंसर मिलेगा, वो हमें बी मिलता है। उसके बाद जो क्वेश्चन देखे, during a test on 6 kVA transformer it is found that iron losses are 120 watt, full load copper losses are 200 watt, the total loss at half full load will be, total loss कितना होगा। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो हमें डी मिलता है 170 वोट एम्पियर। तो वो किस तरह से मिलेगा, हमारा वोट ही होगा, वो वोट किस तरह से मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए, तो आपको मैंने एक्सप्लेनेशन भी दिया है, copper loss at X load is equal to X square multiply by full load copper loss. तो X is equal to one by two हम कंसिडर करके चलते हैं। तो यहाँ पे जो हमें मिलता है कॉपर लॉस वो 50 वोट है। तो टोटल लॉस कितना होता है, तो यहाँ पे हमें पहले ही आयरन लॉस दिया गया है 120 वोट, तो उसके साथ ही हम ऐड करेंगे हमारा कॉपर लॉस। तो यहाँ पे हमारा जो सही आंसर मिलेगा वो हमें, हमें डी मिलेगा, 170 वोट है उतना हमारा मिलता है सही आंसर। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको 20 इम्पोर्टेंस एमसीक्यू जो एग्जाम में पूछे गए हैं न्यूमेरिकल टाइप्स के वो बताए हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video.